बुलंद शहर में कोरोना के मामले थमने का नाम नहीं ले रही है जिले में एक सबजी व्यापारी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है बताय जा रहा है कि बुलंद शहर प्रशासन ने सबजी व्यापारी की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद सबजी मंडी को सील कर दिय साथ ही सबजी मंडी को सेनिटाइज करने का निर्देश दिया गया है मंडी सचिव मुद्रिका सिंग की माने तो मंडी को खाली कराकर सील किया जा रहा है जिबके उच्छादिकारियों के अग्रिम आदेश तक मंडी को सील ही रखा जाएगा करने दाधेश हुआ है समय से सब्सक्राइब हाओ अधर हमिरपुर जिले में एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने से हड़कंप मच गया है बताई जा रहा है कि सुमेरपुर थाना के सिमनोडी गाउं का युवक बीते चार मई को महरास्ट से वापस लोटा था जिसका ग्यार है मई को सेंपल लेकर जांच के लिए भेजा गया था उसकी जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आने से प्रोशासन में हड़कंप मच गया अधिकारियों ने मौके पर पहुँच मरीज के परेवार वालों को क्वारेंटीन कर दिया यह अच्छे लाल मरीज जो की से नोगडी गाउं का है यह मौंबाई सेंट्रल से लौटा चार तारीक को हां सवा रही हो और साथ तारीक को यहां प्रूंचा आठ तारीक को जिराच के साले पूंचा है और उसके बाद इसको जांच करने के लिए सेंपल लेने के लिए पता कि रिपोर्ट बोच्चिव और सभी निरुवधार्ट में करवाई कि त्यारी की जा चुकी जल्दी टीम परूंच करवाई की जाएगे पूंच के लिए को पूस्ट्व के से के कांट्रेक्ट ट्रेसिंग होगी सभी लोगों के भी सेंपल लिए जाएंगे साथ में जो भी आपको बता दें कि ग्रिन जोन वाले जिले अमिरपुर में कोरोना के दूसरी दस्ता इससे पहले एक युवक किड्नी का डियलेसिस कराने ओराई जिले में गया था जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी और बाद में वो नेगेटिव हो गया था बुलंद शहर से एकबाल सेफी और हमिरपुर से रविंद्र सिंग की रिपोर्ट